ration card वालों के लिए फिर से बुरी खबर जारी हो चुकी है। दोस्तों, सरकार द्वारा 31 जुलाई 2022 से इन सात बड़े राज्यों में राशन मिलना बंद किया जा रहा है। चाहे आपके पास APL ration card हो, BPL ration card हो या फिर आपके पास अंत्योदय ration card हो, इन सात बड़े राज्यों में राशन को अब बंद कर दिया जाएगा। दोस्तों, यह सात राज्य कौन-कौन से हैं उसके बारे में भी हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। साथ ही साथ यह किन-किन व्यक्तियों का राशन बंद किया जाएगा उसके बारे में भी हम आपको विस्तार पूर्वक जानकारी देने जा रहे हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको बता दें कि किन लोगों का अब नया ration card नहीं बनाया जाएगा, जिसके लिए सरकार ने भी नियम लागू कर दिए हैं। यानी कि जिन व्यक्तियों ने अभी तक ration card को नहीं बनवाया है उन ration card धारकों के लिए भी नए नियम लागू किए गए हैं। और दोस्तों, इसके बारे में भी बताया गया है कि यह कौन-कौन से नियम हैं, उसके बारे में भी हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। चलिए आपको उन लोगों के बारे में बता देते हैं जिनका राशन बंद किया जाएगा और जिन ration card धारकों का राशन नहीं मिलेगा। दोस्तों, वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, तभी आप संपूर्ण जानकारी को हासिल कर पाएंगे। दोस्तों, आपको बता दें, नंबर एक, जिस परिवार का यानी कि जिस परिवार में कोई भी सदस्य आयकर दाता है, यानी कि अगर आपके परिवार में एक ration card है और परिवार में से किसी भी व्यक्ति या फिर कोई भी व्यक्ति इनकम टैक्स देता है या फिर कोई भी टैक्स देता है तो उनके ration card नहीं बनाए जाएंगे। यह सरकार द्वारा दोस्तों नए नियम लागू किए गए हैं। वहीं नंबर दो बताया गया है कि ग्रामीण में यानी कि गांव में दो लाख रुपए प्रति वर्ष और शहर में तीन लाख रुपये प्रति वर्ष से अधिक पारिवारिक आय हो तो यहाँ पर तब भी आप लाभ नहीं ले पाएंगे। यानी कि अगर आप गांव में रहते हैं तो आपकी जो आय प्रमाण पत्र है वह दो लाख से अधिक का नहीं होना चाहिए, या फिर आप शहरी क्षेत्र में रहते हैं तो आपका आय प्रमाण पत्र तीन लाख रुपए प्रति वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए, तभी आपको लाभ मिलेगा। अगर इनसे अधिक होता है तो आपका ration card निरस्त कर जाएगा। वहीं नंबर तीन, नंबर तीन पर बताया गया है कि पाँच एकड़ से अधिक सिंचित भूमि न हो, यानी कि जिन व्यक्तियों के पास, जिन किसानों के पास पाँच एकड़ से अधिक ज़मीन है उनको भी राशन नहीं दिया जाएगा। अगर वह राशन ले भी रहे हैं तो उनका जो ration card है वह सरकार द्वारा जल्द ही निरस्त कर दिया जाएगा। वहीं नंबर चार बताया गया है कि जिन परिवार के घर में एसी लगा है उनका भी ration card निरस्त कर दिया जाएगा। दोस्तों, हम आपको यह नए नियमों के बारे में बता रहे हैं जो कि सरकार द्वारा लागू किए जा चुके हैं। अगर इनमें से आप कोई भी नियमों का पालन नहीं करते हैं तो आपका ration card निरस्त कर दिया जाएगा। साथ ही नंबर पाँच पर बताया गया है कि जिनके पास ट्रैक्टर है, ट्राली है, उनका भी ration card सरकार द्वारा निरस्त किया जाएगा। वहीं नंबर छः में जिस परिवार में जिस परिवार में कोई सरकारी नौकर है उनका भी ration card यहाँ पर निरस्त कर दिया जाएगा। जिनकी आय दो लाख या फिर तीन लाख से अधिक है उनका ration card यहाँ पर निरस्त कर दिया जाएगा। ध्यान रहे कि आपके परिवार में कोई सरकारी नौकर भी नहीं होना चाहिए। वहीं नंबर सात पर, सॉरी नंबर आठ पर बताया गया है कि एक या एक से अधिक हथियार का लाइसेंस, यानी कि अगर आपके पास एक हथियार है तो आपको यहाँ पर राशन मिल सकता है। अगर एक से अधिक हथियार का आपके परिवार में, आपके घर में लाइसेंस है तो आपका ration card निरस्त कर दिया जाएगा और आपको राशन भी नहीं दिया जाएगा। वहीं सौ वर्ग मीटर, यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं दस यानी कि एक हज़ार छिहत्तर पॉइंट उनतालीस वर्ग मीटर, सॉरी वर्ग फीट का अगर आपके पास कोई प्लांट है या फिर मकान है तो भी आपका ration कार्ड निरस्त कर जाएगा। अस्सी वर्ग मीटर कारपोरेट एरिया का व्यवसायिक स्थान है, यानी कि जिस पर आप कार्य कर रहे हैं, अगर कोई बिजनेस कर रहे हैं और वहाँ का जो स्थान है वह अस्सी वर्ग मीटर कारपेट से अधिक है तो भी आपका ration card निरस्त कर दिया जाएगा। वहीं आपको बताना चाहेंगे कि यह जो ration कार्ड सरकार द्वारा निरस्त किए जाएंगे और किन राज्यों में यह राशन बंद होने जा रहा है उसके बारे में चलिए यहाँ पर एक एक राज्य करके आपको जानकारी दे देते हैं। दोस्तों, पहला राज्य यहाँ पर दिया गया है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में सरकार द्वारा अब जल्द ही free ration को बंद किया जा सकता है, क्योंकि काफ़ी लंबे समय से सरकार द्वारा मुफ्त में ही राशन को वितरित किया जा रहा है। वहीं नंबर दो पर आता है आपका कर्नाटक। कर्नाटक में भी सरकार कभी भी राशन को बंद कर सकती है। नंबर तीन बिहार। दोस्तों, बिहार में भी जो नियमों का पालन नहीं करेंगे, जिनके पास एसी या फिर इनकम टैक्स देते हैं, एक से अधिक हथियार का लाइसेंस है, तो इनका भी बहुत ही जल्द ration card निरस्त होने जा रहा है। इनको राशन नहीं दिया जाएगा, राशन सरकार द्वारा बंद कर दिया जाएगा। वहीं नंबर चार पर केरल है। दोस्तों, केरल में भी राशन को अब जल्द ही बंद किया जाएगा। वहीं नंबर पाँच, नंबर पाँच पर है आपका मध्य प्रदेश। तो दोस्तों, मध्य प्रदेश में भी सरकार द्वारा जल्द ही free ration को बंद किया जा सकता है। वहीं नंबर छः पर है आपका उत्तराखंड। दोस्तों, उत्तराखंड में भी free ration को जल्द ही बंद किया जाएगा। वहीं नंबर सात में आपका हरियाणा है। हरियाणा राज्य में भी free ration को बंद किया जा रहा है, या फिर आप नियमों का पालन नहीं करते हैं तब भी आपका ration कार्ड सरकार द्वारा निरस्त कर दिया जाएगा। अगर आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब दिया जाएगा। दोस्तों, आपसे निवेदन करते हैं कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और उसका लाभ आप उठा सकें। चलो दोस्तों, आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।